अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, कैसे हैं आप सब लोग? होपफुली ठीक ठाक होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी ठीक ठाक। और ग्रीस से आप सबको बहुत ज़्यादा सलाम मेरी तरफ से। आज की वीडियो में बहुत ज़्यादा मज़ा आने वाला है क्योंकि कस्टर्ड तो हम सबके घर में बनता है और बहुत ज़्यादा बनता है, तो किस तरह से हम इसे डिफरेंट तरीके से सर्व कर सकते हैं। और इसके साथ साथ मैं आपके साथ namkeen gosht की recipe शेयर करूंगी। मोस्टली ये हमारे घरों में ईदों पे बनता था, जिसमें जस्ट अदरक डलता है और गोश्त और नमक, बस जितने से मसालों के साथ ये बन जाता है और बहुत मज़े का बनता है। स्पेशली बड़ी ईद पे बनता था ख़ास तौर पे, जबकि गोश्त वाफर मिकदार में होता था। और आते हैं इस पार्क की तरफ, और ये पार्क जो है बहुत ऊंचे पहाड़ के ऊपर बना हुआ था और बहुत ऊंचा पहाड़ है ये इनफैक्ट। और यहाँ पे भी बेंचेस और डस्टबिन वगैरह अरेंजमेंट गवर्नमेंट ने किया हुआ है कि किसी किस्म की जो है आलूदगी ना फैले यहाँ पे। और बहुत ही पुरफ़ज़ा मुकाम है और बहुत ही मज़ा आता है। बच्चे यहाँ पे आपके बहुत ज़्यादा इंजॉय करते हैं और हम ख़ुद भी जो है बच्चों को काफ़ी अरसे बाद जो लेके यहाँ आए थे, तो बच्चों ने बहुत ज़्यादा फ़न किया था। और इसके साथ साथ recipe की तरफ क्या आना, recipe तो हमारे घरों में जो है बचपन से बनती चली आ रही है कस्टर्ड की recipe और उसके साथ जेली। और शुरू में जो कस्टर्ड बनता था तो इसमें भी जो है जिद्दतें आती गई हैं और कस्टर्ड के ऊपर जो है ड्राई फ्रूट के साथ डेकोरेट किया जाता था। और वक्त के साथ साथ वक्त बदला, लोग बदले और उसके साथ जो है कस्टर्ड का साथ जेली ने दिया और जेली को काट के कस्टर्ड के ऊपर डेकोरेट किया जाता था। और अगेन फिर वक्त थोड़ा और बदला तो फिर कस्टर्ड ट्राइफल बन गया, जिसमें केक पीस और जो है सारे फ्रूट्स मिक्स हो गए, तो उसकी शक्ल थोड़ी चेंज हो गई। और ये वाला मीठा जो है बहुत ही अच्छा बनता है इस लिहाज से कि इसमें जो है डेकोरेशन ही इसकी जो है मायने रखती है, बाकी जो है सब कुछ एक साइड पे जस्ट आपने जेली को बना लेना है। मैं जेली को थोड़ा पका लेती हूँ तो बहुत अच्छा सा इसमें जो जम जाती है बर्तनों में जाके, तो बहुत अच्छा रिज़ल्ट आता है इसमें। थोड़ी देर पका लें आप अच्छे से उसको, तो साथ ही कस्टर्ड बना लिया था। बस इसमें आपने ये ख्याल रखना है कि कस्टर्ड और जेली जो है ऑपोजिट कलर में लेने हैं आपने। जिस कलर का कस्टर्ड लेंगे उसी कलर की जेली बिल्कुल भी अच्छी नहीं लगेगी, बल्कि ऑपोजिट में आपने जेली लेनी है, तभी इसका लुक जो है बहुत अच्छा आएगा। और इस मेथड में भी आप जो है इनोवेशन करते जाएं तो मज़ीद अच्छे मीठे बनते चले जाएंगे। और मैं आपको मज़ीद जो है गाइड भी करती चली जाऊंगी। और सबसे पहले मैंने जो है कप केक्स जो मोल्ड होता है वो ले लिया था और इस पर जो है सर्विंग बोल बहुत मैटर करती हैं। मेरे पास जो ग्लास जार थे, और कोशिश करें कि इस तरह के ग्लास जार में ही आप बनाएं इस तरह के मीठे को। और वन सर्विंग होता है ये, एक बंदे के लिए एक सर्विंग काफ़ी होती है ये वाली। और ग्लासेस की जो लंबाई है वो भी दो तीन इंच से ज़्यादा नहीं है और चौड़ाई आपके सामने है। और ये आम ग्लास जो वाटर ग्लास होता है तकरीबन ये तीन मिल के जो है एक वाटर ग्लास बनाते हैं तकरीबन, इनकी इतनी लंबाई हो जाती है तीन जुड़े तो। और इनमें अच्छे से मैंने नीचे जो है कप केक पैन जो है वो मैंने रख लिया था और उसके ऊपर जो है डालती गई थी। मुझे अंदाज़ा हो गया था कि मैंने दो स्पून्स डालनी है तो ये इनफ रहेगा इसके लिए। तो इसके ऊपर साइड से तिरछा करके मैंने रखना शुरू कर दिया था। और अगर आपका ठंडा मौसम है तो आप इसको बाहर ही रहने दें, अगर आपका थोड़ी गर्मी है तो आप फ्रिज में थोड़ी देर के लिए इसे रख सकते हैं। ये बिल्कुल भी नहीं गिरेंगे क्योंकि ये सेट हो जाएंगे काफ़ी आधे घंटे पौने घंटे बाद। तो तब तक आपने इनको इसी शेप में रखना है। और दूसरी तरफ जो है कस्टर्ड को अच्छे से ठंडा कर लेना है, ऐसा ना हो कि कस्टर्ड जो है बहुत ज़्यादा हॉट हो।
तो एक साइड से करके ही आपने डालना है, कोशिश करनी है जब आप डालने लगें तो इसको तिरछा ही रहने दें, क्योंकि जेली है और सपोर्ट भी नहीं है तो जेली दोबारा से सेट होने की कोशिश करेगी बेस में, तो इसलिए इसको पहले से आपने तिरछा करके एकदम से आपने उसमें कस्टर्ड डालना है। और इसमें किसी किस्म की मेहनत नहीं है, जस्ट आपका जो है ट्रिक है इसमें बहुत ज़्यादा। और कुकिंग वाकई में एक आर्ट है और जिस आर्ट को आप जितनी मेहनत से करेंगे उतना ही मज़े का रिज़ल्ट आएगा। और आप देख सकते हैं कि ये इसमें साइड से करके मैं भरना शुरू कर गई थी कस्टर्ड इसमें, और लास्ट रिज़ल्ट आप देखेंगे कितना प्यारा आया है। और अगर आप चाहें तो इसमें जिस कलर की आपने जेली यूज़ की है तो आप इसी कलर में इसमें जो है मैंगोज़ भी क्रश करके डाल सकते हैं, या फिर आप बनानास को क्रश करके डाल सकते हैं। और ये कुछ दिनों तक रमज़ान मुबारक आ रहा है तो उसके लिए ये परफेक्ट मीठा है अफ्तारियों में बनाने के लिए, और सुबह बना के रख दें और शाम को जो है अफ्तारी में हम खा सकते हैं, सर्व कर सकते हैं आप। और दूसरी डिश जो बना रही थी मैं वो namkeen mutton था, वो भी इफ्तारी के लिहाज से बहुत परफेक्ट डिश है, क्योंकि इफ्तारियों में जो है रोटियां नहीं खाई जाती हैं तो बहुत ज़्यादा ईजी है इसको जो है फोक से आप इजीली खा सकते हैं और साइड डिश पे रख सकते हैं, बल्कि मेन डिश के तौर पे भी रखें, क्योंकि इफ्तारी में वैसे भी लोग जो है रोटी को अवॉइड करते हैं, तो ये बहुत ही अच्छा परफेक्ट जो है कॉम्बिनेशन है इफ्तारी में। और इसमें कुछ भी नहीं जाएगा, जस्ट मटन है और मटन भी जो है चर्बी वाला है, अच्छी खासी चर्बी हो उसमें, वो वाला मटन लेना है। और इसमें अदरक लेनी है, वो भी मैंने थोड़ी मोटी मोटी सी कूटी हुई है, बहुत बारीक नहीं करनी है। और लास्ट में जाएगा नमक, मैंने हिमालयन साल्ट लिया है तो बस ये वाला नमक डाला है। बस आप भी जो है इन तीनों चीज़ों को ऐड करके साथ थोड़ा सा पानी ऐड करके गलने के लिए रख दें। और गलने के बाद जस्ट इसमें मैंने ऐड किया था काली मिर्च, वो भी थोड़ी मोटी कूट के डालनी है, बहुत बारीक नहीं करनी है। और ये एक लिहाज से नो ऑयल डिश है, इसमें चर्बी ही अपना काम करेगी और चर्बी की जो है ऑयल में ही हमने इसको अच्छे से भूनना है लास्ट में, और किसी किस्म का ऑयल बिल्कुल भी नहीं जाएगा। और काली मिर्च भी देख सकते हो मोटी मोटी सी कूट के मैंने ऐड की है, बहुत बारीक नहीं करनी है। कहीं कहीं चंक्स आते हैं काली मिर्च के तो बहुत मज़े के लगते हैं। और उसको अच्छे से भुनाई करके मैंने इसको जो है बोल में निकाल लिया था। और आप लोग सोच रहे होंगे कि इनका चैनल तो व्लॉग्स का है तो ये कुकिंग में क्या कर रही हैं, तो ज़ाहिर बात है हाउस वाइफ हूँ तो हाउस वाइफ का और कुकिंग का तो चोली दामन का साथ है। और कुकिंग के बगैर तो आपका घर ही नहीं चल सकता है, जितना भी आप कमा लें जो कुछ कर लें, लेकिन अल्टीमेट आपको जो है खाना तो खाना ही पड़ता है। तो हम लोग भी जो है आउटिंग भी करते हैं, शॉपिंग भी करते हैं, सब काम साथ साथ होते हैं और उसके साथ साथ मेन काम जो है कुकिंग का होता है। और अगर इसमें आप पास हो जाते हैं तो आपकी ज़िंदगी संवर जाती है। और जो है इसके साथ ही मैंने इसको जो है बोल में निकाल दिया था। और अपने आने वाले व्लॉग्स में मैं आपके साथ डिफरेंट डिफरेंट recipes भी शेयर करूंगी और उसके साथ साथ जो है व्लॉग्स भी होंगे जिसमें कि हम आउटिंग भी करेंगे, ग्रीस भी देखेंगे, ग्रीस की ब्यूटी भी देखेंगे। तो परेशान मत होइएगा और मेरे साथ रहिएगा। और इसके साथ ही जो है मैंने इसको डोंगे में निकाल लिया था। और ये पाकिस्तान से आई हुई जो है छोटी सी कढ़ाई है, बहुत प्यारी लगती है। और पाकिस्तान में शायद आपको इसकी जो है इतनी अहमियत ना पता हो, लेकिन हमें इसकी बहुत ज़्यादा कदर होती है और उसका वज़न देख सकते हैं और हमें सामान में रख के लेके आए थे, बल्कि अपने दिल में रख के लेके आते हैं हम ऐसी चीज़ों को जिसमें हमारे वतन की हमें नज़र आता है जो खूबसूरती। तो इस तरह से हमें अपने दूसरे बर्तनों से मुझे ज़्यादा प्यारी है ये, मैं इसकी बहुत केयर करके रखती हूँ और इवन के जो है ये ख़ास ओकेजन पे ही निकालती हूँ इसको और यहाँ से इसकी इम्पोर्टेंस का अंदाज़ा कर लीजिए कि जो बहुत ख़ास दावत होती है तो मैं इसमें सर्विंग करती हूँ, अदरवाइज़ मैं इसको बिल्कुल भी नहीं छेड़ती हूँ। इंशाल्लाह नेक्स्ट व्लॉग में मुलाकात होगी। अपना बहुत सा ख्याल रखिएगा, तब तक के लिए खुदा हाफिज़।